असलाम अलेकूम आएम यार्वोस साधिया, आज हम बनाने जा रहे हैं एक केक और वह है स्टॉबरी केक अगर अभी तक आप लोगोंने केक बनाना नहीं सिखा तो कोई मसला नहीं है, हम चटपट केक बनाना बताएंगे आपको अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जिस्ट गो और प्रेस टेट आइकन, ओके तो हम लेट्स स्टार्ट, हम स्टार्ट करते हैं, हमारे पास है एक पैन, हम इस पैन को सबसे पहले करेंगे, ग्रीस ओके इस पैन को हम ग्रीस करेंगे, मैं आपको बताती ही हूँ, ग्रीस करने के लिए हम इपैन लेंगे, और एक हमारे पास यह है, इस को हम ग्रीस कर देंगे, ऐसे यह देखे हमने पैन को दिरीज कर दिया है अब हम इसको पूरा डस्ट कर रहे हैं इस पैन को आपके अच्छे से हमारा केक बन जाएगा और नीचे नहीं किलेगा चिपकेगा भी नहीं यह देखिए यह हमारा हो गया अब हम इसको रखतेंगे साइट पे उसके बाद हम लेंगे एक पैन और इस पैन के साथ हमने कुछ गेम करनी है और वो गेम क्या है वो मैं आपको बताती हूँ वो गेम यह है हम लेंगे एक फोटा सा पैकेट इसके अंदर दाने के हम फ्लार यह हमारे पास मैदा है मैदा दानेंगे यह तकरीबन दो कप आप मैदा ले ले मैंने आज यूज किया है यह वाला आप देख सकते हैं कि यह स्टॉबरी फ्लेवर का है आपको इसा भी ले सकते हैं और उसके लाबा आप घर में भी यह बना सकते हैं उसके लिए मैं आपको सासार बताती रहूंगी तू जो आप लोगों ने जो लेना है वो लेना है आपको लीजिएगा फूप तू काप मैदा उसके अंदर वन टी स्पून बेकिंग पाउडर लेके उसके बाद आप उसको मिक्स करिएगा चान के चानने के बाद मिक्स करके आप चीनी और बटर उसको मिक्स करिएगा मिक्स करके एक अच्छा से मिक्सर बनाके और ग्रेजि यह देखे यह फ्लार लिया है फ्लार के अंदर मैंने दो कप दो कप फ्लार डाला है और इसके अंदर अल्रेडी फ्लेवर मिक्से स्टॉबरी का अगर आपके पास नहीं है तो लो प्रॉब्लम आप इस्टॉबरी रे लिजिए उसको मैश कर दीजिए जब आपका बैटर बन जाएगा आप उस बैटर के अंदर इस वाले स्टॉबरी के उसको डाल सकते हैं और उसके लावा अब हमारे पास हमें चाहिए होगा वन का ओए एंड थ्री एक्स मैंने यह एक पैन लिया है इस पैन को मैंने फ्रीजर में तकरिबान दो घंटे खाली रख दिया था यह मैंने एक साशे लेके और इसके अंदर डाल देजिए मैंने एक साशे डाला है यह पाउडर है पाउडर लेके और इसके बाद हम लेंगे मिल्क आप लेंगे तकरिबन हाफ कप मिल्क लेने के बाद मिल्क भी ठंडा होगा लेने के बाद हम हाफ कप इसमें मिल्क डाल देंग और इसको हम करेंगे बीट करेंगे इसके अंदर आप इसको जितना भीट करेंगे उतना भी थिक होगी और इसको जो करेंगे इसकी अंदर आप इसको जितना भी दोगद आप आप इसके अंदरणीब झाल झाल यमी अगर आप जाहें तो उसके अंदर वैनीला एसंस का सिर्फ एक ड्रॉप वो डाल गए क्योंके इस वो अल्यागी होता हिले है बस जस एक ड्रॉप फुरा टेस्ट के लिए आप टेस्ट करेंगे इस विप क्रीम का ओरड़ी टेस्ट जाना हो इस फिंटास्टिक झाल टेस्ट के लिए एक ड्रॉप जाना हो बाता है आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाते हूँ यह देखे, यह कितनी स्मूथ क्रीम बनी है, आप देख सकते हैं, तेस्टी, इसमें आपको चीनी मीनी डालने की कुछ जरूरत है, सब कुछ ही है, अब आप इसके यह देखे, कितनी फ्लॉफी बनी है, बस मेरा यहां से केक रे और फिर हम इसकी आइसिंग करेंगे और आइसिंग के लिए मेरे पाद दूसरी चीज है यह शुगर बोल्स यह शुगर बोल्स आप अवेलिबल है बहुत आराम से मिल सकते हैं किसी भी सुपर मार्केट से यह देखिए आप इसको ले सकते हैं और यह हम स्प्रिंकल कर देंगे यह हमारा केक रेडी हो गया है अब मैं इसको आपको दिखाते हो यह मैंने पाइपिंग बैग में टाल दी है विप क्रीम अब हम इसको अच्छी तरहां से अच्छी मेरा आपको देख रहे होगे मेरे हाग कर आपको अईसे है देख रहे हाग कर आपको अपर आपको अच्छी है यहर दोर्ब पे चार में घड़ी कर दोथे हो उता कि आ्या थानों से हो, हब उनका रार गए कर दो के ही अनले उते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो अगल यह देखिए यह इस तरह से यह आगर आप चाहें तो आप इसके साथ वेरियेशन कर सकते हैं जैसे यह करके और इसको बहुत इस ट्रेफ करते हैं आप ऐसा भी कर सकते हैं पर मैं ऐसा नहीं कर सकती क्योंकि मुझे थोड़ा सा करल अच्छा लगता है और इसके बीच में भी हम ऐसे स्ट्रेफ करते हैं ताके देखने में भी फुछ स्ट्रेफ करते हैं क्योंकि यह केक मैं बनारी हूं अपने बीटे के लिए तो आपको पता है बच्चों को ज़रा कलर फूल चीजे बहुत पसल होगे तो मैं यह क्योंकि आपको अपने बीच के लिए ताके इसको अट्रेक्ट करें बहुत क्योंकि अपने बहुत यह दो जो है कि ले अटार वास्टर और अंचास पार लाने अटीर और ने अटार झाल पार शे पार अटार शेम एक्राम इडाँ जयर अटश्यू बाले दो फिर चार है कि और टुम है भीगात्य प्रेशर फे भीजोर्फ पत्यूपित से एक उता है प्ट्यूल